नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों अगर आप भी अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं साल 2023 का पहला सुरी ग्रहन कब लगेगा दोस्तों क्योंकि सुरी ग्रहन हमेशा ही आवस्या थिथी पर पड़ती है तो ऐसे में आवस्या थिथी नजदिक होने के वज़े से लोगों के मन में यह सवाल बढ़ गया है कि साल का पहला सुरी ग्रहन कब लगने जा रहा है ऐसे मैं आज के इस वीडियो में हम साल 2023 के पहले सुरी ग्रहन के सही समय के बारे में सूतक काल के बारे में यह ग्रहन कौन से दिन पड़ेगा और कौन-कौन से देशों में यह ग्रहन दिखाई देगा इन सभी विशेयों पर बात करेंगे और साथ ही में ग्रहन के विशेषताओं के बारे में भी जानेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तों साल 2023 का पहला सुरी ग्रहन में सरासी में पढ़ने जा रहा है अगर हम इसके विशेषताओं के बारे में बात करें तो यह एक खग्राश सुरी ग्रहन होगा अर्थात यह एक पूर्ने सुरी ग्रहन होने जा रहा है ऐसे में इस सुरी ग्रहन को दुनिया भर के कई देसों से खुली आँखों से देखा जा सकेगा वही पे जोती सास्त्र के हिसाब से पूर्ण सुरी ग्रहन के बारे में जाने तो पूर्ण सुरी ग्रहन के दोरान ग्रहन का सूतक काले माने होता है यानि कि ग्रहन लगने से 12 गंटे पहले से ही इस ग्रहन का सूतक काल सुरू हो जाएगा और इस दोरान सभी प्रकार के सुभकारियों की मनाई होगी चलिए दोस्तों जानते हैं साल 2023 का पहला सुरी ग्रहन कब लगेगा दोस्तों साल 2023 का पहला सुरी ग्रहन बैसाक महा के क्रिस्न पक्च आवस्यातिती पर लगने जा रहा है यह ग्रहन करीब 5 गंटे 24 मिनट का होगा और इस ग्रहन को साउथ इस्ट एसिया, अस्ट्रेलिया, पैसिफिक, इंडियान ओस्यन और अंटाक्टिका से देखा जा सके गया साल का पहला सुरी ग्रहन दिन गुरुवार को पढ़ेगा और यह ग्रहन 20 अपरेल 2023 को लगने जा रहा है ग्रहन के सुरू होने का समय सुबह 7 बचकर 4 मिनट से है और यह ग्रहन दिन के 12 बचकर 29 मिनट पर समाप्त हो जाएगा उमीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रू कर दीजेगा